Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम थर्ड क्लास की गणित की पुस्तक ganit Ka Jadu का चैप्टर टेन पैटर्न की पहचान करना सीखेंगे। इससे पहले के जो पेज हैं वो मैंने मेरी पहले वाली वीडियो में आपको समझाए हैं, तो अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे हैं तो वो पहले वाली वीडियो देख लीजिएगा। आज हमारा पेज नंबर है 146। तो देखिए बच्चों, यहाँ है इन्हें भी आगे बढ़ाओ। तो देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, एक स्क्वायर यानी कि एक वर्ग दिया गया है, है ना। अब यहाँ पर आगे चार वर्ग दिए गए हैं, उससे आगे इसने कितने वर्ग कर दिए बताओ, नौ वर्ग, है ना। तो इस तरह से बढ़ते चले गए हैं। तो ये किस तरह से बढ़ेंगे वो आज मैं इस वीडियो में आपको समझाऊंगी। देखिए बच्चों, जिस तरह से हमने बनाया एक वर्ग, ठीक है, अब आगे हमें बनाना है इसी तरह से, इस तरह से, ठीक है, ये बन जाएंगे चार वर्ग, है ना। इससे आगे कैसे, इससे आगे वही भी वही एक वर्ग वाला जो है वो इस तरह से हमें बढ़ा देना है आगे। इन सब लाइनों को हमें आगे बढ़ा देना है और ये बन जाएगा तीसरा पैटर्न। इससे आगे का पैटर्न भी इसी तरह से बनेगा। इसको आगे बढ़ा दिया और इस लाइन को भी आगे बढ़ा दिया और ये स्क्वायर बना दिए। ये सभी लाइनों को आगे बढ़ा बढ़ा कर स्क्वायर बना दिए, ये बन जाएगा। ये देखो बन गया ना, ये वाला है। इससे आगे ये वाला बनेगा, वही सेम पैटर्न है। इसको हम इस तरह से आगे बढ़ा देंगे। ये देखिए, अब सारी लाइनों को इसी तरह से आगे बढ़ाते चलिए और ये बन गया हमारा एक पैटर्न। अब मान लो इससे आगे भी पूछा होता तो वही आगे बढ़ा दो इस तरह से और हो जाएगा। आ गया ना समझ में। अब आगे ये वाला देखिए, ये क्या है, ये एक ट्रायंगल है, है ना, एक ट्रायंगल यानी कि एक त्रिभुज है। और इसमें आगे क्या किया गया है, इस त्रिभुज के नीचे दो त्रिभुज और बना दिए गए हैं। और इससे नेक्स्ट में क्या किया गया है, ये जो त्रिभुज था इससे आगे यहाँ नीचे तीन त्रिभुज बना दिए गए हैं और ये वाला पैटर्न ऐसे ही आगे बढ़ा दिया गया है। देखिए अब जैसे यहाँ पर है एक त्रिभुज, ठीक है, अब इसने क्या किया, इस तरह से आगे बढ़ा दिया ये और यहाँ पर दो त्रिभुज बना दिए हैं।
अब उससे नेक्स्ट वाले में फिर वही लाइनों को इस तरह से आगे बढ़ाया और यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर तीन त्रिभुज इस तरह से बना दिए। देखो एक ये बन गया है ना, एक ये बन गया, एक ये बन गया, तीन त्रिभुज हो गए ना ये तीनों इस तरह से। आगे उससे आगे भी इसी तरह से बढ़ाते चलते हैं बच्चों, और ये हमारा ये वाला पैटर्न तैयार हो जाएगा। आ गया ना समझ में? ये देखो इस तरह से बन जाएगा हमारा। आगे ये वाला देखो, इसमें क्या किया गया है, एक लाइन, फिर इसमें आई दो लाइनें, फिर इसमें आई तीन लाइनें, है ना, और यहाँ पर है ये चार लाइनें। यहाँ पर क्या किया गया है, पांच लाइनें आ गई है, है ना, और इसमें क्या आ जाएगी, इसमें छह लाइनें आ जाएगी, ठीक है। ए, ऐसे करके ऐसे कैसे भी बना दो चाहिए, कोई वो नहीं है कि गलत हो जाएगा, ठीक है। आगे वाली में सात लाइनें, तो क्या पैटर्न हुआ ये, ये बच्चों आगे बढ़ती जा रही है लाइनें, है ना, एक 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 लाइन हर पैटर्न में आगे बढ़ती जा रही है। अब यहाँ पर देखिए अपने पैटर्न, यहाँ दी गई जगह में तुम अपने पैटर्न अपने आप बनाओ। तो यहाँ पर तुम्हें अपने आप पैटर्न बनाने हैं बच्चों। देखिए मैंने एक बना रखा है, जैसे एक त्रिभुज ले लिया और एक इस तरह से एक त्रिभुज ले लिया, एक हमने ये क्या ले लिया, ओवल ले लिया, त्रिभुज ले लिया और एक हमने ओवल ले लिया, ठीक है। ओवल क्या होता है, अंडाकार, है ना। तो इस तरह से आगे बढ़ता जाएगा ये पैटर्न। इसी तरह से यहाँ पर बच्चों मैंने बनाए नहीं हैं, ये काम आपको खुद करना है। यहाँ पर अपनी मर्जी से अपने प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर पैटर्न आप सभी बच्चे बना लेना, ठीक है। आगे देखिए अब, अब आगे है हमारा पेज नंबर 147। तो अब देखिए संख्या पैटर्न, ये क्या है, संख्या पैटर्न। हमने चित्रों से कुछ पैटर्न बनाए, हम संख्याओं में, संख्याओं से भी पैटर्न बना सकते हैं। जैसे ये देखिए, पहले चित्रों से समझाए थे ना, ये कहता है हम संख्याओं से भी पैटर्न बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्या आया, 21, फिर 41, फिर 61, फिर 81, उसके बाद आया 101। और इंग्लिश में कैसे पढ़ेंगे हम इसको पता है, 21, 41, 61, उसके बाद आया 81 और 101। तो बच्चों अब आगे बताओ कि क्या आएगा, किस तरह से बढ़े हैं ये पैटर्न, पता है आपको?
हम्म शाबाश। देखो बच्चों, इक्कीस में बीस जोड़ दिए, इस तरह से भी हो सकता है ये। इक्कीस में बीस जोड़े इकतालीस, इकतालीस में बीस जोड़े इकसठ, है ना। लेकिन एक बिल्कुल इजी सा पैटर्न बताती हूँ मैं आपको। देखिए ये क्या है, दो, दो के बाद आया चार, दो, दो दूनी चार, दो तिये छः, दो चौके आठ, दो पंजे दस। यहाँ क्या आ जाएगा बताओ, दो छिके बारह है, है ना। या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं, दो, दो में दो जोड़ दिए चार, चार में दो जोड़े छः, छः में दो जोड़े आठ, आठ में दो जोड़ दिए दस और दस में दो जोड़ दिए बारह हैं, है ना। और लास्ट की जो है नंबर वो कैसे है, एक, इसमें भी एक, इसमें भी, तो सब में एक एक है, तो यहाँ भी हम क्या रख देंगे, एक। आ गया ना, है ना। देखो अब अगली संख्या तो तुम्हें पता है ना, तो ये लिख दी ना हमने। आगे है, यह एक बढ़ता हुआ पैटर्न है, यह आगे और बढ़ता जाएगा। तो देखिए बच्चों, ये देखो ये बढ़ रहा है, है ना। क्या आया, इक्कीस, इकतालीस, फिर बीस, क्या आया फिर बीस जोड़ दिए इसमें इकसठ, फिर इक्यासी, फिर एक सौ एक। इसी तरह से भी कर सकते हो। और मैंने जैसे बताया था, दो का पहाड़ा भी पढ़ सकते हो या फिर दो दो जोड़ भी सकते हो। दो दो चार, चार और दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, दो सोलह है, और उसमें दो जोड़ दिए कितने बन गए, अठारह हैं, और एक एक जो है वो ऐड इसके अंदर पीछे लिख रखा है। तो क्या आ गया हमारा वन हंड्रेड एटी वन, यानी कि एक सौ इक्यासी। अब आगे देखो, नियम ढूंढो और इन बढ़ते पैटर्नों को आगे बढ़ाओ। तो यहाँ पर देखो बच्चों, अब इसके नियम बताओ मुझे, क्या कर रखा है इसमें, शाबाश बताओ। ये कितना है, फिफ्टी वन, यानी कि इक्यावन, फिफ्टी वन है ये, और यहाँ पर आया फिफ्टी सिक्स, तो कितने का अंतर हुआ बच्चों इसमें, शाबाश, यहाँ पाँच का अंतर हुआ है ना। फिफ्टी वन और फाइव कितने हो गए, फिफ्टी सिक्स, इक्यावन और पाँच छप्पन। इन दोनों में कितना अंतर हुआ ये बताओ अब आप, शाबाश। हाँ लगाओ दिमाग बच्चे, पाँच है ना, पाँच जोड़ दिए, फिफ्टी सिक्स में पाँच जोड़े कितने बना, सिक्सटी वन। आगे क्या है, इसमें भी पाँच जोड़ दिए क्या बन गया, सिक्सटी सिक्स। तो क्या पैटर्न हुआ बच्चों, पाँच पाँच हमें आगे बढ़ते जाना है, है ना, पाँच पाँच बढ़ाते जाना है, ये वही पैटर्न है। तो बताओ अब हम कैसे लिखेंगे इनको, शाबाश।
सिक्सटी सिक्स है, इसमें पाँच जोड़ देंगे, बताओ कितना आया? सेवेंटी वन, इकहत्तर। इकहत्तर में पाँच जोड़ दिए, छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स। और इसमें पाँच जोड़ देंगे, कितना आ जाएगा? इक्यासी, एटी वन, है ना? अब आगे का पैटर्न देखिए, ये भी अगर इसको आगे और भी बढ़ाना हो तो इसी तरह से पाँच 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 ऐड करते चले जाएंगे। अब ये देखिए सेकंड, ये है सात, यहाँ पर कुछ नहीं लिख रखा है और यहाँ पर इसने लिख रखा है इक्कीस, है ना? तो बताइए क्या आना चाहिए? आगे लिखा है इसने अट्ठाईस, फिर है पैंतीस। तो हम क्या करते हैं, ये तो यहाँ से तो ऐसे लगता है जैसे ये सात का पहाड़ा हो, है ना? तो सात का पहाड़ा पढ़ के देखते हैं। सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात ये इक्कीस, सात चौके अट्ठाईस। हाँ, ये तो सात का पहाड़ा है। और इंग्लिश में कैसे पढ़ेंगे इसको? सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन एंड सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स। इस तरह से आगे पैटर्न बढ़ता जाएगा। ठीक है बच्चों, अब आगे का देखो, ये थर्ड पैटर्न देखो, ये क्या है? ये है दो चार आठ सोलह बत्तीस। बताओ, शाबाश, अपना दिमाग लगाओ, इसमें मुझे बताओ कौन सा पैटर्न है ये। हम्म, दो चार फिर आठ, क्या हो रहा है? ये डबल हो रहा है, है ना? दो, दो में दो जोड़े चार, चार में चार जोड़ दिए आठ, आठ और आठ सोलह, सोलह और सोलह बत्तीस। तो ये डबल होते जा रहे हैं ना। अब यहाँ क्या आ जाएगा? बत्तीस और बत्तीस कितने होते हैं? चौंसठ। ठीक है, और चौंसठ और चौंसठ कितने होते हैं? एक सौ अट्ठाईस। और एक सौ अट्ठाईस प्लस एक सौ अट्ठाईस कितने होते हैं पता है? दो सौ छप्पन। इस तरह से पैटर्न अगर हमें बढ़ाना हो तो आगे हम बढ़ा सकते हैं। आ गया समझ में बच्चों? ठीक है, आगे देखिए ये वाला, इसमें क्या है? बारह है, ए तेरह है, बी चौदह है, सी। क्या हुआ भाई ये बताओ आगे क्या आना चाहिए? तो हम देखेंगे यहाँ पर है बारह है, तेरह है, चौदह है, तो यहाँ जाएगा पंद्रह है, सोलह है, है ना? और इंग्लिश में कैसे, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे कैसे करेंगे इसको? ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, यहाँ पर आएगा फिफ्टीन और यहाँ क्या आएगा? सिक्सटीन। अगर आगे भी होता तो सेवनटीन, एटीन इस तरह से आ जाता। और ए बी सी ये भी कम से बढ़ते जा रहे हैं, ए बी सी, उसके बाद क्या आता है? डी, उसके बाद क्या आता है? ई। तो बच्चों ये पैटर्न इस तरह से आएंगे। आ गया ना समझ में? अब आगे देखिए, यहाँ बढ़ते हुए पैटर्न को देखो, पता लगाओ कि अगली संख्या को पाने के लिए हर संख्या में कितना जोड़ना होगा। तो अब देखो बच्चों, ये देखो, बढ़ते हुए पैटर्न देखो और यहाँ पर बताओ कि आगे क्या क्या आएगा, हमें कितना कितना जोड़े। तो देखिए यहाँ एक है, ये है तीन, कितना जोड़ा गया है? एक में दो जोड़ा गया है, एक और दो तीन, तीन और तीन छः होते हैं ना, तो यहाँ पर तीन जोड़ा गया है। अब चार, छः और चार दस होते हैं, है ना, यहाँ पर चार जोड़ा गया। आगे कितना जोड़ा जाएगा? देखो दो तीन चार, यहाँ कितना जोड़ा जाना चाहिए? पाँच, है ना। तो जोड़ो, दस में पाँच जोड़ दिए, बताओ कितना आ गया हमारा? शाबाश, कितना आएगा? पंद्रह है, शाबाश। अब आगे कितना जोड़ेंगे हम? छः जोड़ेंगे, किसमें? पंद्रह में, कितना बन जाएगा? इक्कीस। आगे कितना जोड़ेंगे? सात। और इस तरह से जोड़ जोड़ कर हम ये पैटर्न पूरा कर देंगे। तो बच्चों ये वाले आपको खुद ही करने हैं, मैंने आपको पैटर्न समझा दिया ना, ये आपको खुद ही सीखना है, आगे आप खुद करेंगे। अब आगे देखिए, ये है जीरो दो छः बारह, यानी कि जीरो टू सिक्स ट्वेल्व, है ना। बताओ आगे क्या आएगा, इसमें क्या पैटर्न है बचाओ, बताओ बच्चों। जीरो है, फिर दो आया, फिर छः आया, फिर बारह आया। तो बताओ इसमें क्या है? शाबाश, अपना दिमाग लगाओ। हम्म, देखो जीरो और दो में कितना अंतर आया? जीरो में दो ऐड करने से दो आता है ना। अब दो में चार ऐड करने से आया छः, और छः में छः ऐड करने से आया बारह है। अब बारह में क्या ऐड करेंगे? दो चार छः, ये भी संख्या बढ़ती जा रही ना, तो हमें आठ ऐड करना है, है ना। क्या आ जाएगा? बारह और आठ कितना आएगा? बीस। अब आगे कितना ऐड करेंगे हम? यहाँ ऐड आठ किया था, इस बीस संख्या में हमें कितना ऐड करना है? हमें दस ऐड करना है, तो बीस और दस कितना हो जाएगा? तीस। इसी तरह से इसमें क्या कौन सी संख्या ऐड करेंगे, ये बच्चों आप खुद करोगे, ठीक है। इससे आगे एक दो और भी पैटर्न बढ़ा देना, ओके। अब आगे देखो, थर्ड पैटर्न है हमारा एक तीन सात तेरह है, है ना ये। इसमें बताओ क्या किया गया है? शाबाश, अपना दिमाग लगाओ भाई। हम्म, एक है और तीन है, है ना? कितना अंतर है ये देखो पहले। अंतर कितना है? दो। एक में दो जोड़ने से ही तीन बनता है और तीन और सात में कितना अंतर है? चार का। तीन में चार जोड़ने से सात बनता है और सात और तेरह में कितना है? छः। सात और छः तेरह होते हैं, है ना? तो बताओ अब यहाँ पर कितना आना चाहिए था? दो, चार, छः, इस तरह से बढ़ रही है ना ये। तो अब की बार आठ बढ़ना चाहिए यहाँ पर। तो तेरह और आठ कितना होता है? इक्कीस। अब आगे दस बढ़ना चाहिए, फिर बारह बढ़ने चाहिए, फिर चौदह बढ़ने चाहिए, इस तरह से बढ़ते जाएंगे और आप जमा करते जाओगे और पैटर्न आगे बढ़ता जाएगा। आ गया समझ में बच्चों? अब आगे देखिए, ये वाला देखो, इसमें क्या है? दो, तीन, फिर छः, फिर ग्यारह, फिर अठारह। इसमें देखो अंतर देखा करो बच्चों, ये देखो दो और तीन में कितना अंतर है? एक का अंतर है, दो और एक तीन। और तीन और छः में कितना है? तीन का, तीन और तीन छः, छः और पाँच ग्यारह है, ग्यारह और सात अठारह, इस तरह से बढ़ रहा है। ये देखो बहुत ही इजी है, है ना? अब देखो कि कैसे बढ़ा, एक तीन पाँच सात, ये तो कौन सी संख्या बढ़ने लग गई? विषम संख्याएं, है ना? हाँ, सात के बाद कौन सी आएगी? नौ। इस तरह से बढ़ रही है। विषम संख्याएं जो हैं हमें इसमें ऐड करते जाना है, ठीक है। अब जैसे ग्यारह और सात ये हो गया अठारह, अब क्या बढ़ना चाहिए यहाँ पर? नौ, है ना? अब नौ आना चाहिए, तो अठारह और नौ जो है वो कितना हो जाएगा बताओ? शाबाश, कितना हो जाएगा? सत्ताईस। और अब सत्ताईस में क्या ऐड करेंगे हम? ग्यारह ऐड करेंगे। सत्ताईस में ग्यारह ऐड कर दिया तो कितना बन गया? अड़तीस। अब आगे तेरह ऐड होगा, है ना? इस तरह से पैटर्न चलता जाएगा। तो बच्चों आपको अभी ये अपने आप से करने हैं, आगे पैटर्न अपने आप बढ़ाने हैं। मैंने आगे बढ़ाने का आपको तरीका बता दिया है, ठीक है। और ये विषम संख्याओं के बारे में ज़्यादा डिटेल से अभी नहीं बताया। आगे वाले पेज पर अगली वीडियो में मैं आपको सम और विषम संख्याओं के बारे में भी समझाऊंगी और आगे के जो पेज हैं वो मैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगी। तो बच्चों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।